जय श्री गणेश, जय श्री हरि। चतुर्थी तिथि भगवान श्री गणेश को समर्पित है। अतः भगवान श्री गणेश का ध्यान करके करवा चौथ की कथा का श्रवण करेंगे। करवा चौथ की कथा बहुत समय पहले की बात है। एक साहूकार के सात बेटे और उनकी एक पुत्री करवा थी, जिसका नाम करवा था। सातों भाई अपने बहन को बहुत ही प्यार करते थे, यहाँ तक कि वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वयं खाना खाते थे। एक बार उनकी बहन ससुराल से मैके आई हुई थी। शाम को भाई जब अपना व्यापार और व्यवसाय बंद करके घर आए तो देखा कि उनकी बहन बहुत व्याकुल थी। सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाना खाने का आग्रह करने लगे, लेकिन बहन ने बताया उसका आज करवा चौथ का निर्जल व्रत है और वे खाना सिर्फ चांद को देखकर ही, अर्घ देखकर ही खाएगी, क्योंकि चंद्रमा अभी तक नहीं निकला था, इसलिए वह भूख प्यास से व्याकुल हो रही थी। सबसे छोटे भाई ने सबसे पहले अपनी बहन की हालत देख के बहुत ही दुखी हो और वह दूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जला के चलने की ओट में रख देता है और दूर से देखने पर ऐसा प्रतीक होता है जैसे चतुर्थी का चांद उदित हो रहा है। इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि चांद निकल आया है तो उसे अर्घ देने के बाद भोजन कर सकती हूँ। बहन खुशी के मारे सीढ़ियों पर चढ़ के चांद को देखती है और उसे अर्घ देकर खाना खाने बैठ जाती है। वह पहला टुकड़ा मुंह में डालती है तो उसे छींक आ जाती है, दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसके मुंह में बाल निकल आता है। जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुंह में डालने की कोशिश करती है तो उसके पति की मृत्यु का समाचार उसे मिलता है। वह बौखला जाती है। उसकी भाभी उसे सच्चाई अवगत करवाती है और उसके साथ ऐसा क्यों हुआ है ये भी बताती है। उसने उन्होंने बताया कि तुमने करवा चौथ का व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता से नाराज हो गए और उन्होंने ऐसा किया है। सच्चाई जानने के बाद करवा बिल्कुल निश्चय करती है कि वह अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं होने देगी और न अपने और अपने सती से उन्हें पुनर्जीवित करके ही दिखाएगी। पूरे एक साल तक उसने अपने पति के शव के पास बैठी रहती, उसकी देखभाल करती, उसके ऊपर उगने वाली सुई नुमा घास को वह एकत्रित करती जाती। एक साल बाद फिर करवा चौथ का दिन आता है। उसकी सभी भाभियां करवा चौथ का व्रत करती हैं। जब भाभियां उसे आशीर्वाद लेने आती हैं तो वह प्रत्येक भाभी से ये सुई ले लो प्रिया, सुई ले लो और मुझे अपना सुहाग अपने जैसा कर दो, ये वह अपनी सभी भाभियों से कहती है। लेकिन हर बार भाभी उसे अपनी अगली भाभी से आग्रह करने को कह के चल देती। इस प्रकार छठे नंबर की भाभी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोहराती है। ये भाभी उसे बताती है कि चूंकि ये छोटे भाई की वजह से ही उसका व्रत टूटा, अतः उसकी पत्नी में ही वह शक्ति है कि वह तुम्हारे पति को दोबारा जीवित कर सकती है। इसलिए जब वह आए तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वह तुम्हारे पति को जिंदा ना कर दे उसे नहीं छोड़ना, कह के वह चली जाती है। सबसे अंत में छोटी भाभी आती है। करवा उनसे भी सुहागिन बनाने का आग्रह करती, लेकिन वे टाल मटोल करने लगती। इसे देखकर करवा उन्हें जोर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिंदा करने के लिए कहती है। भाभी उससे छुड़ाने के लिए कोशिश करती है, लेकिन छुड़ा नहीं पाती है। अंत में उसकी तपस्या को देख के भाभी एकदम ग्रसित हो जाती है उसके प्यार में और और अपनी उंगली काट करके उसके पति के मुंह में डाल देती है, जिसमें कि भगवान श्री गणेश की कृपा से अमृत था। ऐसे करके उसका पति पुनर्जीवित हो गया। भगवान श्री गणेश की कृपा से उसका पति पुनर्जीवित हुआ और जो भी ये व्रत करता है भगवान उस पर कृपा करते हैं। जो भी व्रत कथा कह रहा है, सुन रहा है और हुंकारे भर रहा है, भगवान श्री गणेश उसके ऊपर सदैव अपनी कृपा बनाए रखे, उस सदा सुहागन रहे, सदा सुख से रहे।